सेकेंड क्वेश्चन में देखिएगा कि क्या है, define a relation on a set natural number, जो कि एक नेचुरल नंबर है, जैसे कि अपने को एक relation दिया हुआ है जिसमें क्या है भाई, x is the natural number less than four, यानी कि आपको एक्स है वो क्या आपके लिए लेस देन फोर है, ठीक है। और वाई और एक्स कहाँ पे कहाँ पे बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर में से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है भाई। एक इसका तो एक तो relation using the roster form, depict the relation between roster form, जो relation है वो इसको एक तो रोस्टर फॉर्म में अपने को बनाना है भाई, ठीक है। राइट डाउन द डोमेन और रेंज, आपको डोमेन बतानी है भाई और रेंज बतानी है, ठीक है। यानी कि इनके संबंधियों की डोमेन क्या होने वाली है और रेंज क्या होने वाली है, ठीक है। इनमें दो संबंध चलते हैं, एक तो इधर राइट साइड के संबंधी, इधर लेफ्ट साइड, लेफ्ट और राइट के। तो यहाँ पे बताना भाई कि रेंज और डोमेन क्या होता है उनमें, ठीक है। अब देखते हैं भाई अपने को क्या दिया। पहले तो अपने पास एक relation दिया हुआ है भाई, कहाँ पे, नेचुरल नंबर पे, कि भाई सॉल्यूशन में relation आर क्या दिया हुआ है, relation आर है वो आपके लिए एक्स और वाई है सच दैट, है ना, या तो ऐसे लिख दो सच दैट को, सच दैट क्या है भाई कि यहाँ से y है वो क्या है, y है वो x प्लस का फाइव है, और x के ऊपर कंडीशन क्या है, x is natural number less than five, less than four, और यहाँ से जो x और y है वो कहाँ पे बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर में बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। अब आपके लिए देखिएगा कि यहाँ पे x के ऊपर तो कंडीशन दे दी कि भाई x है वो लेस देन कितना है, फोर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से हमें जो अपने पास जो अपने पास डोमेन के अंदर इधर वाले लेफ्ट जो अपने पास देखिएगा कि लेफ्ट साइड के अंदर जो भी आते हैं, जैसे डायग्राम बनाएंगे भाई, डायग्राम के अंदर ये भी एक नेचुरल नंबर है और ये भी क्या है, एक नेचुरल नंबर है, ठीक है। ये यहाँ से एक relation उन्होंने डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब उन्होंने क्या बोला, इधर वाले जो एलिमेंट है यानी कि जो एक्स का एलिमेंट है वो कहाँ से आ रहा है, नेचुरल नंबर में से आ रहा है, बट एक्स का जो एलिमेंट है वो क्या है, लेस देन फोर है। इसका मतलब जो एक्स के ऊपर कंडीशंस आ गई वो आ गई वन टू थ्री फोर, यानी वो भी लेस देन ही है, लेस देन इक्वल टू भी नहीं बोला उन्होंने, फोर से लेस देन है, यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद में आपको वाई, वाई में तो सारे के सारे क्या आ गए, नेचुरल नंबर आ गए भाई, को डोमेन है, को डोमेन में तो सारे नेचुरल नंबर आ गए, ठीक है। अब देखते हैं भाई, अब यहाँ से देखते हैं भाई, अब यहाँ पे आपको एक देखो relation दिया हुआ है, relation क्या दिया, y इक्वल टू एक्स, ठीक है। अब देखिएगा कि x कहाँ पे बिलोंग कर रहा है, x बिलोंग करता है कहाँ पे, वन टू थ्री, ठीक है। अब कैसे, according to according to given given condition, ठीक है, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन अपने को एक्स है वो लेस देन फोर है, ठीक। अब यहाँ पे जैसे जैसे मैंने आपको बोला था कि भाई एक्स की वैल्यू क्या लो, वन लो, तो इसके रिस्पेक्ट में आपके लिए वाई क्या आया, सिक्स आया। जैसे आप एक्स की वैल्यू क्या लोगे, टू लोगे, y इक्वल टू सेवन, और आपकी एक्स की वैल्यू थ्री लोगे तो क्या आएगा भाई, एट आएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब आपको वही बातें भाई वन टू थ्री है और यहाँ पे नेचुरल नंबर पूरा है, one two three four five six, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है, और ऐसे ऐसे नेचुरल नंबर तो पूरा चलता जा रहा है। बट अपने को तो यहाँ पे बस ओनली क्या है, इनके संबंधी देखने भाई, वन का relation किसके साथ है भाई, वन का संबंधी है सिक्स, और फिर आपके लिए टू का संबंधी सेवन है और थ्री का संबंधी एट है, बस इतना ही। क्योंकि इस, इधर तो अब एलिमेंट ही नहीं है भाई, एक्स के ऊपर कंडीशन दे दी कि भाई इधर वाले नेचुरल नंबर में से आपके पास एक्स है वो नेचुरल नंबर में से आ रहा, बट एक रिस्ट्रिक्शन और दे दिया उन्होंने कि एक्स की वैल्यू है वो आपके लिए क्या है भाई, बट एक्स की वैल्यू हमें वही चॉइस करनी है जो क्या है, जो कि फोर से क्या है छोटी है, और इधर भी ये नेचुरल नंबर तक आगे तक चलता जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। बट एक्स की कहाँ से वैल्यू लेनी है अपने को, यही वैल्यू लेनी है according to given condition. I hope आपको समझ में आई होंगी सभी बातें। और हम डायग्राम भी बना रहे हैं इसलिए बना रहे हैं कि आपको बातें समझ में आए, ठीक है। अब देखिएगा कि इन्होंने बोला कि using the this relation form in the roster form, तो यहाँ से जो अपने पास जो relation है उसका जो रोस्टर फॉर्म आएगा वो क्या आएगा भाई, यानी जैसे आप वन दोगे तो यहाँ पे सिक्स आएगा, जैसे आप टू दोगे तो यहाँ पे सेवन आएगा, जैसे आप थ्री दोगे तो वो एट नाइन आए, यानी एट आएगा। अब आप फोर क्यों नहीं दे सकते हो भाई, फोर अपने को बोला कि भाई एक्स की कंडीशन ही ऐसी है कि आपको फोर से ज़्यादा नहीं जाता हूँ, यदि मैं फोर से ज़्यादा जाता हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा नाइन, है ना। अब लेकिन फोर तो मैं क्या नहीं जा सकता, फोर के इक्वल ही नहीं जा सकता, फोर से लेस देन ही जा सकता हूँ, क्योंकि एक्स के ऊपर कंडीशन ही ऐसी है, क्योंकि हम इसको एक्स बोलते हैं, इसको वाई बोलते हैं। वाई पे उसने कुछ भी कंडीशन नहीं दी, बट एक्स के ऊपर कंडीशन दी है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे इस ऑर्डर रोस्टर फॉर्म के अंदर क्या नहीं होगा, शामिल नहीं होगा। तो अपने पास जो relation का रोस्टर फॉर्म है वो ये है, रोस्टर फॉर्म ये आई बात समझ में आपको। तो चलिएगा अब अपने पास ये सब हुआ कंप्लीट। तो अब देखते हैं भाई इनका डोमेन क्या है। डोमेन हमें पता है ये वाले जब भी सारे एलिमेंट्स होते हैं ये अपने पास क्या होते हैं, डोमेन एलिमेंट होते हैं, या आपके क्या होते हैं, रेंज एलिमेंट होते हैं भाई। ये क्या होते हैं, रेंज, और ये क्या होते हैं भाई, ये पहले वाले क्या होते हैं, domain. First element in a cart in a ordered pair of relation is the domain and second component is the range, ठीक है। अब यहां से आपके लिए देखिएगा कि पहला पॉइंट क्या है, डोमेन।
डोमेन देखिएगा कि क्या आने वाला, वन टू थ्री फोर, और यहाँ से रेंज क्या आने वाला है, रेंज इसके क्रॉसपोंडिंग सिक्स सेवन एट। ये अपने को पूछा भाई, रोस्टर फॉर्म पूछा है, रेंज पूछा है, डोमेन पूछा है, तीनों को अपनों ने अच्छी तरीके से समझा दिया है, ठीक है।